लोगों ने पलकों पर बिठा लिया अमेठी के लाल को। जी हाँ, खबर है यूपी के अमेठी जिले में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महामंत्री गोविंद नारायण शुक्ल उर्फ राजा बाबू के विधान परिषद सदस्य के रूप में पहली बार अपने गृह जनपद अमेठी पहुँचने पर जोरदार स्वागत हुआ। आतिशबाजी, फूलों की बारिश, सड़कों पर नगाड़ों की धूम, लोगों में खुशी की भारी जोश के बीच गूंजते जय श्री राम के घोष से अमेठी में दीपावली सा माहौल दिखा। राजा बाबू संघर्ष की मिसाल हैं। उन्होंने यह साबित कर दिया कि मेहनत कभी बेकार नहीं जाती, मेहनत रंग लाती है। राजा बाबू बड़े ही सामान्य परिवार के सदस्य हैं। एक समय था जब वे भाजपा नेताओं का जिंदाबाद लगाने के सबसे पीछे की लाइन में जगह पाते थे। सभा में बैठने को सीट भी नहीं मिलती थी। सुबह से शाम तक झंडा पोस्टर लगाते घर चले जाते थे। राजा बाबू अपने संघर्ष में जरा भी ढीले नहीं पड़े। धीरे धीरे पार्टी में मुकाम बनाते चले गए और आज वही अमेठी के राजा बाबू एमएलसी घर बने लौटे तो अमेठी में अपने लाल के स्वागत में पलकें बिछा दिए गए। देखिए अमेठी से अंजनी मिश्रा की यह रिपोर्ट।
एमएलसी बनने के बाद पहली बार अमेठी आए हैं। कैसा लग रहा है आपको और क्या कहना चाहेंगे?
आज मैं सबसे पहले अपने केंद्रीय नेतृत्व, प्रदेश नेतृत्व को इस बात के लिए धन्यवाद ज्ञापित करूँगा कि उन्होंने उत्तर प्रदेश में दो करोड़ कार्यकर्ता हैं और उसमें से अमेठी के एक कार्यकर्ता को, एक सामान्य कार्यकर्ता को उच्च सदन भेजने का निर्णय लिया, जिसके लिए मैं अपने वरिष्ठ नेतृत्व आदरणीय मोदी जी सहित, योगी जी सहित, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी, प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र जी सहित सभी नेतृत्व को आभार व्यक्त करूँगा कि उन्होंने अमेठी से कार्यकर्ता का चयन किया। और आज मैं कह सकता हूँ कि शायद एक सामान्य कार्यकर्ता के रूप में होने के कारण जिस प्रकार से स्वागत अभिनंदन हैदरगढ़ की सीमा से लेकर के अमेठी तक में किया, जो मुझे एक बजे पहुंचना था, मैं यहाँ तीन बजे के बाद पहुँचा। उसके पीछे यही कारण है कि आज अमेठी के हमारे सभी विधायक, हमारे जनता जनार्दन कार्यकर्ता, सभी इष्ट मित्र सब लोग मिलकर के जिस प्रकार से अभिनंदन किया है, मैं आभारी हूँ आज अमेठी की जनता का भी और अपने मित्रों का भी कि आज हमारे अपने घर में इस प्रकार से स्वागत हो रहा है, अभिनंदन हो रहा है। मैं आभार व्यक्त करता हूँ आप सबको।
चुनाव पंचायत चुनाव नज़दीक है और जो पार्टी समर्थित जो आपके कैंडिडेट हैं वो चुनाव लड़ेंगे, लेकिन जो दागी हैं उनके लिए क्या करेंगे?
भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश नेतृत्व जो निर्णय लेगा उसके अनुसार सारे कार्यकर्ता हम सब लोग काम करते हैं। जो पार्टी का निर्णय है वो सभी के लिए मान्य होगा। पार्टी उस पर अपना जो नीति निर्धारण करती है उसके अनुसार हम लोग करेंगे।
टिकैत जी ने टिकैत जी ने आरोप लगाया है कि जो घटना घटी है लाल किले के पास वो भाजपा के लोग थे, इस पे आपका क्या कहना है?
आज मैं किसानों का सम्मान करता हूँ। देश में नरेंद्र मोदी जी की, प्रदेश में योगी जी की सरकार मैं कह सकता हूँ देश की आज़ादी के बाद में किसानों का जो सम्मान निधि से लेकर के, किसानों के खाद की उपलब्धता से लेकर के, किसानों के कर्ज माफ़ी जो मैंने वादा किया था वो लेकर के सारे कामों को किसानों के लिए कर रहे हैं। कहीं कुछ स्थानों पर कुछ प्रायोजित ऐसा हो सकता है जो आज देखने को मिल रहा है, लेकिन मैं उन सब के प्रति भी इस बात के लिए निवेदन करूंगा कि देश के 125 करोड़ जनता आज मोदी जी के साथ खड़ी है। उनसे भी मैं निवेदन करूंगा कि बातचीत का रास्ता हमारी केंद्र की सरकार लगातार प्रयास कर रही है और बातचीत से हम उन सब के साथ समाधान निकालने का काम करेंगे।